हेलो एवरीवन, आज है नाइन्थ जुलाई और आज इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं avenue supermarts के बारे में, जिसको हम Dmart के नाम से भी जानते हैं और काफ़ी सक्सेसफुल सुपरमार्ट कह सकते हो आप इसको। और इसने पैसा बनाकर दिया है, लेकिन गिरावट हमने बहुत बड़ी देखी और उसके बाद बहुत बड़ी रिकवरी भी देखी। और भाई साहब अब जो नतीजे इन्होंने रिपोर्ट किए हैं वो भी ऐसे हम हालात में वो बहुत शानदार है, उसके बारे में हम डिस्कस करेंगे। लेकिन उससे पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ अभी इसे सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आगे भी बहुत सारे वीडियोस हैं जो आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेंगे। तो तीन हज़ार नौ सौ चालीस रुपये का शेयर है Dmart का, avenue supermarts का। और पिछले एक महीने में अगर हम देखें तो पिछले एक महीने में साढ़े पाँच परसेंट का ग्रोथ है। तीन हज़ार तीन सौ रुपये से जो रफ्तार पकड़ी है इसने वो बहुत ही ज़्यादा शानदार है। और उस रफ्तार का एक रीज़न भी, हालांकि जो इसके नतीजे हैं वो नतीजे आज ही आए हैं, ठीक है, लेकिन लोगों ने काफ़ी पहले अज्यूम कर ही लिया था कि भैया प्रॉफिट इनके बढ़ेंगे, और प्रॉफिट जो है वो भैया बहुत हद तक बढ़े हैं इनके प्रॉफिट्स, और रेवेन्यू में भी बहुत बड़ा स्पाइक आया है। उसके रीजंस भी है कि कोविड के वक्त, ठीक है, कोविड के वक्त जब प्रॉपर्टी सस्ती थी तो Dmart ने अग्रेसिवली स्टोर्स ओपन किए थे। यहां पर अगर आप देखने की कोशिश करो तो Dmart में मैसिव ग्रोथ देखने को मिला है। यहां पर जो प्रॉफिट कमाया है जून क्वार्टर में, हम लेटेस्ट क्वार्टर की बात कर रहे हैं, छह सौ अस्सी करोड़ का मुनाफा है, ठीक है। जो देखा जाए तो पिछले साल इसी क्वार्टर में एक सौ पंद्रह करोड़ के मुकाबले बहुत बड़ा प्रॉफिट है ये। यहां पर अगर आप Dmart की बात करने जाऊं, Dmart की अगर हम बात करें तो इनका जो ऑपरेशंस है वो पचानवे परसेंट तक का ग्रोथ आया है। नौ हज़ार आठ सौ सात करोड़, नौ हज़ार आठ सौ सात करोड़ का रेवेन्यू है ये। और रीजन क्या है, देखो इनके जो एग्जिस्टिंग स्टोर्स थे वो तो अच्छे परफॉर्म कर ही रहे, लेकिन उसके साथ ही साथ Dmart ने अगर आप देखें तो ओपन, अगर आप देखें तो Dmart super Avenue Supermart added ten stores in first quarter of the financial year. मतलब पहले क्वार्टर में दस स्टोर नए खोले हैं इन्होंने भाई साहब। और अब इनकी जो कैपेसिटी है वो एक सौ दस स्टोर्स की है लास्ट थ्री फाइनेंशियल ईयर्स में, which never got an opportunity to operation in normal circumstances over the past two years. The stores have done extremely well in this quarter. ये कंपनी के सीईओ जो है उनकी तरफ से ये स्टेटमेंट आया है। यहां पर आप देखिए कि this is also the first full quarter of zero disruption from the COVID nineteen. Definitely COVID nineteen का असर नहीं था इस क्वार्टर में, तो जाहिर सी बात है ग्रोथ देखने को मिली हमें यहाँ पर। इसके अलावा जो कंपनी के सीईओ है उनकी तरफ से कहा गया है कि जनरल मर्चेंडाइज एंड अप्रेजल जो कैटेगरी है So relatively better traction than the previous quarter, मतलब अच्छा अट्रैक्शन उनको मिल रहा है। उन्होंने साथ साथ ये भी कहा है कि the value growth through positive volume growth of discretionary product in relatively order stores is the best reflection of the strength of Dmart business. देखिए Dmart ने स्ट्रेंथ सबसे बड़ी ये है कि भैया Dmart ने शुरुआत काफी धीमे करी थी, आपको पता हो। तो Dmart किसका है? राधाकृष्ण दमानी का है। काफी शुरुआत धीमे करी, लेकिन उनकी जितनी भी स्टोर्स है भैया कोई भी रेंटेड प्रॉपर्टी नहीं है, सब खरीदे हुए स्टोर्स है। मतलब उनका जो रेंट है हर महीने का वो बच रहा है यहाँ पर, और उसका क्या करते हैं वो डिस्काउंट देते हैं। आज भी भैया Dmart जितना डिस्काउंट आपको कोई और सुपरमार्ट नहीं दे रहा होगा। अगर आपके शहर में कहीं Dmart हो तो एक बार चेक कर सकते हो। और यही वजह है कि जो क्राउड है वो Dmart में बहुत ज़्यादा देखने को मिल जाता है। यहाँ पर पिछले एक साल में डेफिनेटली Dmart बहुत हद तक टूटा था। यहाँ पर आप देखें पाँच हज़ार तीन सौ रुपये से टूट कर नीचे आया था ये। और मैंने पहले भी कहा था, जब ये टूट रहा था मैंने पहले भी कहा था कि अगर चार हज़ार रुपये के नीचे है खरीदारी के मौके बनेंगे। जब ये लगातार टूट रहा था मैंने कहा था कि तीन हज़ार पाँच सौ से चार हज़ार रुपये का जो लेवल होगा वो बाइंग का लेवल होगा, उससे ऊपर जाएगा तो मत खरीदना, तब इंतजार कर लेना। हालांकि टूटा काफ़ी ज़्यादा है ये, लेकिन ऐसी गिरावट पहली बार आई है Dmart में। अगर आप दस साल का ग्राफ देखोगे Dmart का, तो हालांकि दस साल का अवेलेबल नहीं है क्योंकि उतनी पुरानी कंपनी नहीं है, लेकिन दो हज़ार सत्रह से लेकर अब तक आप देखो ग्रोथ ही ग्रोथ है। बीच बीच में थोड़ा बहुत टूटा भी, कोविड के वक्त ये टूटा भी, ठीक है, लेकिन कोई बहुत बड़ी गिरावट नहीं थी। बहुत बड़ी गिरावट अब जाके देखने को मिली थी। और मैंने पहले भी कहा था कि पहली बार ये गिरावट आई है, लेकिन इस गिरावट में खरीदारी के मौके हैं, क्योंकि Dmart लगातार स्टोर्स ओपन कर रहा है, Dmart लगातार अपने प्रॉफिट और रेवेन्यू को बढ़ा रहा है। लार्ज कैप शेयर है, दो लाख पचास हज़ार करोड़ से भी ज़्यादा का इसका मार्केट कैप है। वॉल्यूम भी अगर आप देखने जाओगे तो साढ़े पाँच लाख के आसपास देखने को मिल रहे हैं। Dmart में जो अगर आप देखोगे तो जो रेवेन्यू था आठ हज़ार सात सौ पचासी करोड़ का पिछले क्वार्टर में, वो बढ़ के हो चुका है नौ हज़ार आठ सौ करोड़, और जो प्रॉफिट चार सौ छब्बीस करोड़ का था वो हो चुका है छह सौ अस्सी करोड़। तो डेफिनेटली बहुत तेज़ी से Dmart के रेवेन्यू और प्रॉफिट ग्रो कर रहे हैं, और ये ग्रो करेंगे क्योंकि इनके कई स्टोर्स इन्होंने पिछले, जैसे कि पिछले ही क्वार्टर में दस नए स्टोर्स खोले हैं। आने वाले क्वार्टर, इस क्वार्टर में और स्टोर्स भी ओपन करेंगे ये। छोटे शहरों में भी अब Dmart की रीच बढ़ रही है। पहले Dmart बड़े शहरों तक सीमित था, लेकिन अब छोटे शहरों में भी Dmart की एंट्री हो रही है। अच्छी खासी क्वांटिटी प्रमोटर के पास है seventy four point nine nine, और वो अपनी होल्डिंग को कभी नहीं बेचेंगे और एक भी शेयर गिरवी नहीं है। ये भी एक अच्छा पॉजिटिव पॉइंट है। Dmart को लेकर अगर हम देखें तो Dmart में सिर्फ छह परसेंट लोग ही है according to money control user जो बेचने की बात कर रहे हैं। हर कोई कह रहा है खरीदारी करो, खरीदारी के मौके भी हैं। कंपनी के अगर आप देखोगे तो रेवेन्यू में बहुत बड़ा जंप आया था, अभी ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री में और बड़ा जंप आप एक्सपेक्ट करोगे, क्योंकि चौबीस हज़ार करोड़ का रेवेन्यू इनका था फाइनेंशियल ईयर ट्वेंटी ट्वेंटी वन में।
2022 में ये इकतीस हज़ार करोड़ के आसपास रहा और पहले ही क्वार्टर में तकरीबन दस हज़ार करोड़ का रेवेन्यू दिखा दिया इन्होंने। तो डेफिनेटली इसी रफ्तार से बढ़ेंगे भी तो चालीस हज़ार करोड़ के रेवेन्यू आप एक्सपेक्ट कर सकते हो, जो और बड़ा होगा यहाँ पर। सेम प्रॉफिट की भी अगर हम बात करें तो प्रॉफिट और बड़े आएंगे। एक ही क्वार्टर में 680 करोड़ का मुनाफा दिखाया है इसने। इसी रफ्तार से अगर बढ़ेंगे तो 2500 डबल होते नजर आएंगे आपको। तो कंपनी के प्रॉफिट और रेवेन्यू समय के साथ और बढ़ेंगे, कंपनी अपनी रीच को बढ़ाएगा। बिग बाजार का जो फॉल है वो कहीं ना कहीं Dmart के मैसिव ग्रोथ को हेल्प करेगा। बिग बाजार हम सब जानते हैं कि भैया बिग बाजार काफ़ी बड़े पैमाने पे था, Dmart का सबसे बड़ा कंपटीटर वही था, ठीक है। लेकिन अब बिग बाजार है ही नहीं। जहां बिग बाजार थे वहां हो चुका है रिलायंस स्मार्ट आ चुका है, ठीक है। रिलायंस फ्रेश कह लो, स्मार्ट कह लो, रिलायंस आ चुका है वहां पर। लेकिन रिलायंस भी कोई उतनी बड़ी तगड़ी कंपटीशन के साथ नहीं है। Dmart अगर रिलायंस की भी अगर हम बात करें, जो बिग बाजार के बदले जो डी जो रिलायंस आया वो भी भैया रेंटेड प्रॉपर्टी है, रिलायंस भी रेंट चुका रहा है उनको, तो रिलायंस भी अग्रेसिवली डिस्काउंट नहीं दे पा रहा है। जबकि Dmart में जो सबसे प्लस पॉइंट है कि भैया इनके जितने भी स्टोर्स हैं वो सभी के सभी उनके खुद के हैं, ज़मीन के साथ कंस्ट्रक्शन सब उन्होंने खुद किया हुआ है, ठीक है। तो एक भी रुपया रेंट का नहीं जाता है उनका, जो पैसा बच रहा है जिसका वो मैसिव डिस्काउंट देते हैं। यहाँ पर आप देखो तो 59% एनालिस्ट कहते हैं खरीदारी करो। खरीदारी करने का सही मौका नहीं क्योंकि शेयर ओवरबोर्ड जोन में है, ये कहना है टिकर टैप का। यहाँ पर अगर आप देखोगे होल्डिंग की मैं बात करूँ, शेयर होल्डिंग की बात करूँ तो प्रमोटर अच्छी खासी क्वांटिटी में है, म्यूचुअल फंड, डोमेस्टिक, एफआईएल सब लोग है। रिटेल वालों के पास मुश्किल से 3.72% की होल्डिंग देखने को मिल रही है। Dmart नज़र हो, इस पर नज़र होनी चाहिए, लेकिन अगेन मैं कहूँगा कि मैं चार हज़ार रुपये के ऊपर अगर ये निकलेगा मेरी बाइंग की रिकमेंडेशन नहीं है। खरीदारी के मौके अच्छे खासे जो थे वो तीन हज़ार पाँच सौ रुपये के आसपास थे, लेकिन अभी भी अगर आप चाहो तो नतीजे के बाद हमेशा हम देखते हैं कि थोड़ी बहुत गिरावट देखने को मिलती है। तो Dmart में भी अगर गिरावट आती है, अच्छे रिजल्ट्स के बाद भी गिरावट हमें देखने को, को कई बार मिलती है। तो मंडे को इंतजार करना चाहिए मार्केट खुलने का, और यही कहूँगा कि अगर यहाँ से 200-300 रुपए की गिरावट आती है खरीदारी के मौके बनेंगे, और हर गिरावट में खरीदारी के मौके बनेंगे। लॉन्ग टर्म का बेहतरीन Stock आप इसको मान सकते हैं। वीडियो को यहीं पे एंड करूंगा। पसंद आया हो तो लाइक करो, शेयर करें। चैनल पर अगर आप पहली बार आए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें, और Dmart के बारे में आप क्या सोचते हैं वो भी आप मुझे कमेंट में लिखकर बता सकते हैं। Thank you.